Manipur में तीन मई से दो जातीय समुदाय के बीच संघर्ष शुरू हुआ था। आज 78 दिन पूरे हो चुके हैं, लेकिन अभी तक हालात पर काबू पाने में सरकार नाकाम साबित हुई है। आज से संसद का मानसून सत्र भी शुरू हो चुका है। पूरी उम्मीद है कि सत्र में Manipur को लेकर विपक्ष सरकार से सवाल जरूर पूछेगा और इतने दिनों तक Modi के मौन धारण को लेकर सरकार को घेरेगा भी। ऐसे में अब ऐसी तस्वीर प्रदेश से सामने आई है जिसने Modi को अपनी चुप्पी तोड़ने पर मजबूर कर दिया। Manipur में हालात नहीं संभल रहे हैं। विपक्ष बार बार पीएम Modi से चुप्पी तोड़ने को कह रहा था और आखिरकार Modi जी Congress के दबाव में आ ही गए और उन्हें Manipur पर बयान देना पड़ा। इससे पहले अमित शाह ने भी करीब एक महीने पहले राज्य का दौरा किया और दावा किया कि हालात बहुत जल्द ठीक हो जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। लोगों को उम्मीद थी कि पीएम Modi राज्य का दौरा करेंगे और हालात को संभालने की कोशिश उन्होंने नहीं की। उन्होंने Congress नेता राहुल गांधी के प्रदेश के दौरे के बाद विपक्ष ने Modi की Manipur पर चुप्पी को लेकर चौतरफा घेर लिया। आज से मानसून सत्र भी शुरू हो गया है और ये सत्र 11 अगस्त तक चलने वाला है। सत्र शुरू होने से पहले कल सर्वदलीय बैठक बुलाई गई और विपक्ष से अपील की गई कि सत्र को आराम से चलने दिया जाए, कोई हंगामा ना हो। इस बीच कल शाम को Manipur की एक ऐसी वीडियो सामने आई जिसने सभी को गुस्से से भर दिया और सरकार को सवालों की कटघरे में खड़ा कर दिया। यहां एक समुदाय की महिलाओं को निवस्त्र कर सड़कों पर घुमाया गया। बताया जा रहा है कि ये वीडियो चार मई का है। इसमें एक समुदाय की दो महिलाओं को दूसरे पक्ष के कुछ लोग निवस्त्र कर सड़कों पर घुमा रहे हैं और दोनों महिलाओं के साथ गैंगरेप भी किया गया है। वीडियो सामने आते ही आज मानसून सत्र शुरू होने से पहले आखिरकार पीएम Modi को अपना मौन तोड़ना ही पड़ा और इस घटना को लेकर दो लाइन बोलनी पड़ी। Modi ने कहा कि Manipur में दो महिलाओं के साथ हुई गैंगरेप की घटना शर्मनाक है, जो भी दोषी होगा उसके खिलाफ कठोर कार्रवाई की जाएगी। हालांकि ऐसे समय में भी पीएम सरकार का बचाव करना नहीं भूले हैं। उन्होंने एक साथ सभी राज्यों के सीएम से अपील की है कि अपने अपने राज्य में कानून व्यवस्थाओं को मजबूत करें। Modi के इस बयान से यही लग रहा है कि शायद ऐसी शर्मसार करने वाली घटना सिर्फ Manipur में ही नहीं बल्कि सभी राज्यों में हुई है। हालांकि वीडियो वायरल होने के बाद प्रशासन ने लीपापोती करते हुए एक युवक को मुख्य आरोपी बताते हुए गिरफ्तार भी कर लिया और जल्द ही बचे हुए आरोपियों की गिरफ्तारी को लेकर बात कही है।